बिना साहस के कुछ नहीं होता है। उद्यमम साहसम धैर्यम बल बुद्धि पराक्रमम सड़ेते यत्र विद्येते देवो तत् तत्र देवोपि सहाय कृत। जहां उद्यम होता है, साहस होता है, धैर्य होता है। राजा तुम ही तो नहीं हो कहीं तो गिरो हैं। अरे जरूरी नहीं है बुजुर्ग देखते रह जाएं और युवा खड़े होकर के बड़ा से बड़ा काम कर जाएं। बरसों बरस में जो काम नहीं होते हैं, कई बार वो क्षण क्षण भर में काम हो जाते हैं। इसलिए अपनी शक्ति को, अपनी हिम्मत को कम मत समझो और कभी मौके मिलते हैं तो उनका पूरा लाभ लेने की कोशिश करो। सौभाग्य से हमारे जीवन में जिन धर्म रूपी धारा गिरी है, जिन वाणी रूपी धारा गिरी है, हमें दिल खोल के कहना चाहिए। मुनि राजों के प्रवास रूपी धारा गिरी है, दिल खोल के कहना चाहिए गिरो। और अगर, अगर कहीं भय लगता है कैसे होगा, तो अपना पौरुष ठान के खड़े हो जाओ कि सब होगा। कैसे नहीं होगा, मुझे तत्व ज्ञान भी होगा, मेरे से धर्म ध्यान भी होगा और मुनि राजों की सत्संग और सेवा का लाभ भी मिलेगा। सौभाग्यशालियों, कई बार लोग मीन में करते रह जाते हैं, क्या मामला है, बात यहां तक पहुंच जाती है कि बोले यहां भूत है। भूत नहीं है, भूत से टकराने वाले अपना भविष्य सजाते हैं। भय के भूत होते हैं, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, कैसे होगा, कौन करेगा। कर्तृत्व बुद्धि छोड़ दीजिए। महावीर स्वामी कहते हैं कि कर्ता कोई नहीं है, प्रत्येक वस्तु प्रत्येक द्रव्य अपनी अपनी करता है, सबकी अपनी स्वयं की सत्ता है। और जिसमें तपस्वियों के लिए आप तो क्या करते हैं, मुनियों का पुण्य तो आपकी सोच से सौ कदम आगे चलता है। आप निमित्त बनते हैं, बस बन जाइए। गंगा तो गिरना ही थी बोले धरती पर, बोलते हैं ना, वैष्णवों में आता है कि गंगा जी गिरी तो बोले भागीरथ के द्वारा लाई गई, भागीरथ के सिर पर गिरी, भागीरथ ने रास्ता बनाया, स्वर्ग से गंगा को कौन लाया, कौन लाया? और सत्संग की गंगा को भोलानाथ से कौन लाया?
हैं? भोलानाथ से ही तो निकली बोले गंगा। भोलानाथ वाले कौन कौन है? भोलेनाथ हैं सारे। और ध्यान रखना, चालाक लोग तो देखते रह जाते हैं और भोले भोले लोग बटोर के ले जाते हैं। अविश्वास रखने वाले नहीं पाते हैं, विश्वास रखने वाले पाते हैं। कृष्ण कहते हैं गीता में, संशय करने वाले नष्ट हो जाते हैं। संशय आत्मा विनश्यति। जिन्हें संशय रहता है, हमेशा हर बात में हर चीज में शंका पड़ी रहती है, वो कुछ नहीं कर पाते, वो मिट जाते हैं। और जो संशय की बजाय विश्वास करते हैं, श्रद्धा करते हैं, वो पा जाते हैं, वो पार हो जाते हैं। श्रद्धा करिए ज्ञानी निजात्मा पर, शुद्धात्मा पर। छह द्रव्य की सात तत्व की श्रद्धा करिए। अहो, घर पर विश्वास है, घरवाली पर विश्वास है, साले पर विश्वास है, साली पर विश्वास है, दुकान पर विश्वास है, दुकानदार पर विश्वास है, गाड़ी पर विश्वास है, ड्राइवर पर विश्वास है। और जितना विश्वास संसार पर है, इतना विश्वास है कि देव शास्त्र गुरु पर हो जाए तो बेड़ा पार हो जाए। एक ड्राइवर गाड़ी चलाता है और आप पच्चीस पचास जने बैठ जाते हैं और ड्राइवर से नाम पता भी नहीं पूछते हैं कि कहाँ लेके जाएगा, तुझे गाड़ी चलाना आता है कि नहीं आता है, बराबर कितने साल का तूने अभ्यास किया है, कभी तेरे हाथ से दुर्घटना नहीं हुई, पूछते क्या किसी भी ड्राइवर से? बस बस का नंबर देखा, कहाँ से कहाँ जा रही है, भोलानाथ से विश्वास नगर, सारे के सारे भोलेनाथ सवार हो गए, पूछा ही नहीं। पूछते हैं, माने ऐसे ही विश्वास कर लेते हैं, मान लेते हैं। पैकेट बंद दूध आता है, इंक्वायरी करते हैं आप? नहीं नहीं, वो अमूल का है, अमूल डेयरी का है, अमुक डेयरी का है, बस चालू हो जाते। चाहे वो बेईमानी से तैयार क्यों ना किया गया हो और चाहे नकली पैकेट्स क्यों ना हो, उस पर भी कल नाई के पास, सलून के पास जाते हैं। गांव में तो पहचान होती थी कि नाई है एक, नाई दादा, नाई काका हैं।
नौ सेठ ऐसे बोला थे। अब आप तो यहाँ पहचानते भी नहीं हैं और उसके पास उसकी कुर्सी पर बैठ जाते हैं और इतनी बड़ी कैंची लेकर के वो उस सारा लेकर के तैयार हो जाता है। और आप उससे पूछते हैं कि भाई पहली बार तो नहीं कर रहा, कब से कर रहा है, तुझे बराबर आता तो है, तेरी कैंची वगैरह और उस तरह वगैरह सब सही तो है, सब पूछते हो, इंक्वायरी करते हो? नहीं, बैठ जाओ, चालू कर दो कहीं से। और क्या जाता है, अगर कैंची कहीं ज़्यादा लग गई तो खून नहीं निकल जाएगा, खून तो निकल जाएगा, बात की बात है। कैंची से अगर थोड़े ज़्यादा बाल कट गए तो क्या हो गया, न्यू कट्स चालू हो जाएगा, है फर्क क्या पड़ता है। बोले यहाँ के बाल ज़्यादा निकल गए काटते काटते, तो कहा इधर के भी थोड़े निकाल दो। इधर के देखा कि निकालते थोड़े ज़्यादा ही निकल गए, थोड़े और निकाल दो। मालूम पड़ा कि बीच बीच में बचा है, बाकी दोनों तरफ साफ करके आ गए। ये जो मक्खी वाली मूछ देखी आप लोगों ने, और कैसे आई है मक्खी वाली मूछ? ऐसे ही बोले मूछे तो ज़रा सही कर दो, तो इधर की सही की देखा तो है, इधर की बड़ी रह गई रे थोड़ी, इसको सही कर। उसने एक कट फिर मारा, तो देखा कि इधर की चोटी हो गई, इधर की बड़ी हो गई। और करते करते आखिर में कहा कि इतना इस पर इस पॉइंट ही छोड़ दे, एक मक्खी ठीक है। अगर उससे गलती हो जाएगी तो बोले एक आध कटिंग बिगड़ेगी, एक आध मूछ बिगड़ेगी। लेकिन पूछते हैं आप कि बराबर तूने, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि आप विश्वास कर लेते हैं, पूछते भी नहीं हैं। लेकिन धर्म की बात आए, श्रद्धान की बात आए तो खूब मेन मेक करते हैं। लोगों ने तो ढेरों पंथ तक बना डाले। अभी रास्ते में एक मंदिर की तरफ जा रहे थे तो कोई कहने लगे ये सोनगढ़ी मंदिर है। हमने सोचा सोनगढ़ी का मतलब सोने से गढ़ा गया होगा, सोन, सोन मंजे गोल्ड, सोने से गढ़ा गया होगा। वहां देखा तो सादा ऐसा ही था। और फिर भी साथ वाले कोई लोग बोले अमुक पंथी मंदिर है। हमने जाकर देखा भगवान तो वैसे ही हैं, सीधे साधे बैठे हैं चुपचाप। बहुत बार होता है ये टेढ़ापंथी मंदिर है, मंदिर में भगवान तो वैसे के वैसे बैठे। बीस पंथी मंदिर है, कितने पंथ और कितने संप्रदाय हो गए, क्या इतने तरह के मंदिर होते हैं? अरे मंदिर तो ईंट गारे के, पत्थर के और चूने के ही होते हैं।
बस वो हमारी श्रद्धा का विषय है कि जिनालय को एक देवता मान करके हम पूजते हैं। फिर एक दक्षिण भारत की पद्धति जो आज भी जीवंत है, जहां सब तरह का अभिषेक होगा, उसे पंचामृत बोलते हैं, और सभी को भरपूर लाभ मिलेगा, उसमें लिंग भेद भी नहीं होगा। खूब भक्ति करो, खूब आनंद लो। वो क्या कहलाते हैं? बीस पंथी। हाँ, नागौर में थे, वहां एक मंदिर था साढ़े सोलह पंथी, साढ़े सोलह पंथी। फिर आगम पंथी, जिनागम पंथी, इमका पंथी, ढिमका पंथी, इतने पंथी हो गए कि पथ को लोग भूल गए। अरे भाई, ये तो पूजा पद्धतियां हैं, क्या बिगड़ गया इतने से में। हम मुंबई तरफ विहार कर रहे थे, एक मंदिर में पहुंचे, बासी में शायद, हैं, तो बोले ये भगवान टेढ़ा पंथी है, ये भगवान बीस पंथी हैं। हम दोनों के बीच में बैठ गए, ना हम उस तरफ बैठे ना हम इस तरफ बैठे, ना उस वेदी के सामने बैठे ना इस वेदी के सामने। कहाँ बैठे? तो बोले महाराज जी साढ़े सोलह बोलो, तैतीस बोल दो, ये फिजूल की बातें हैं। अंकों के खेल में चलेंगे तो ऐसे तो हजार पंथी पैदा हो जाएंगे। पूजा पद्धतियां हैं, इतना ज्यादा बखेड़ा करने की क्या जरूरत है। तुम्हारे ही घर में तुम्हारे भाई को नहीं पसंद है कॉफी पीना, उसे चाय भी पसंद नहीं है, लेकिन तुम्हारी पत्नी को चाय पसंद है। तुम्हारा छोटे भाई बिना कॉफी के नहीं रहता है, तुम्हारे पापा दूध पीते हैं और तुम कहते हो ना मैं पहले अभिषेक करूंगा उसके बाद ही चाय कॉफी छोड़ो, सिर्फ पानी ही पीऊंगा, भोजन करूंगा, अपने काम पे निकल जाऊंगा। तो क्या परिवार में झगड़े होते हैं, दंगे होते हैं? अगर ऐसे होते हैं तो उनसे ज़्यादा बेवकूफ़ कोई नहीं। परिवार है, पसंद है, उस पसंद पर इतना ज़्यादा बखेड़ा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। पूजा पद्धतियां हैं, कहीं अगर त्रिसों का घात हो, जीव जंतुओं का घात पात हो, कोई बड़ा नुकसान हो, तो उस पर टीका टिप्पणी की जा सकती। बाकी समाज को इस बात को समझना चाहिए, जब तक एक दूसरे की भावनाओं का और पद्धतियों का सम्मान न करेंगे तब तक जिन शासन को आप आगे नहीं ले जा पाएंगे। कितनी गलियां बनाएंगे, कितनी गलियां बनाएंगे, कितने टुकड़े बनाएंगे, क्या लाभ पाएंगे? इसी बात को लेकर के लोग साधुओं को बांट देते। अगर मुनिराज ने पानी वाला अभिषेक देख लिया तो महाराज जी हमारे, अगर उनने दूध वाला अभिषेक देख लिया तो महाराज जी।
महाराज जी को भी गिनते में देर नहीं लगती है। बेचारे वो मुनि हैं, बेचारे तो क्या बोलें, वो तो परम साहसी सूरवीर सर्वस्व त्यागी मुनिराज हैं और आर्ष पद्धति और आगम की सारी परंपराओं का, पद्धतियों का सम्मान करते हैं। जिनवाणी में हजार साल पहले, पंद्रह सौ साल पहले जो लिखा है उसे भी स्वीकार करते हैं और दक्षिण भारत में जो पद्धतियां चलती हैं उनको भी स्वीकार करते हैं और उत्तर भारत में जो चलता है उसका भी तिरस्कार नहीं करते। मुनिराजों को भी गिनने लगेंगे। ज्ञानी ऐसे नहीं होता है। प्रज्ञा यही है कि जीवन में उत्तम ढंग से प्रभु की पूजा करें और श्रेष्ठतम ढंग से तत्व का अभ्यास करें। बिना तत्वाभ्यास के कोई भी जीव कल्याण नहीं कर सकता और बिना पूरे श्रद्धा, समर्पण और भक्ति के तत्व ज्ञान पर भी भरोसा नहीं बैठता। जिसकी ये वाणी है उसके प्रति कैसा बहुमान आएगा और उस वाणी के प्रति ऐसा बहुमान आएगा। कोई क्रिया जड़ थई रहा, शुष्क ज्ञान मा कोई, मार्ग माने मोक्ष नो, करुणा उपजय सोई। कोई तो क्रिया में जड़ हो गया, बस क्रिया कांड करेंगे, क्रियाएं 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 क्रियाएं। अगर इतना सा दही कम रह गया, चंदन कम रह गया तो पूजा बोले बेकार हो गई। एक अर्घ छूट गया, विधान भ्रष्ट हो गया। कोई इतने क्रियावादी हैं कि इतनी सी भी कमी नहीं छोड़ते, और कोई ऐसे तत्ववादी हैं कि बस किताब में घुसे रहो, किताब पढ़ते रहो, ज्ञान ज्ञान करते रहो। तो यहाँ पर कवि राजचंद कहते हैं कि भाई बड़ा विचित्र काल आया। रायचंद, हाँ श्रीमद जी, वो कहते हैं कि कैसा विचित्र युग है, योग है कि कोई तो केवल क्रियाओं में मस्त हो गए, कोई केवल बातों के तत्व ज्ञान में मस्त हो गए। इन दोनों पर करुणा आती है। क्रिया की जगह ज्ञानी क्रिया करो और तत्व निर्णय की जगह तत्व का निर्णय करो। बिना आत्म तत्व के निर्णय के, बिना शुद्धात्म बोध के, बिना देवशास्त्र गुरु के निर्णय के जीव का कल्याण कैसे होगा? और इस भाव में ना अगर ये करोगे तो किस भाव में करोगे?
देखिए, सबकी अपनी अपनी सोच है। जो बिनु क्रिया ज्ञान अवगाहे, जो बिनु ज्ञान क्रिया अवगाहे, जो बिनु क्रिया मोक्ष पद चाहे, जो बिनु मोक्ष कहे मैं सुखिया, सो अजान मूढ़न में मुखिया। जो बिनु ज्ञान क्रिया अवगाहे, कोई व्यक्ति ज्ञानाभ्यास तो नहीं करता है, बस क्रिया में लगा है। जिंदगी बीत गई भगवान को नहाते नहाते, भगवान को नहाते नहाते जिंदगी बीत गई, लेकिन आज तक निज भगवान आत्मा को सम्यक दर्शन से नहीं नहाया, वेद विज्ञान से तत्व ज्ञान से नहीं नहाया। अरे प्रभु को नहा रहे थे, प्रभु का स्नान कर रहे थे, तो एक बार ये भी तो अनुभूति कर लेते कि जैसे निर्मल जलधारा प्रभु पर पड़ रही है, वैसे तत्व ज्ञान की शुद्धात्म बोध की धारा निज चेतन भर भी पड़ रही है। भगवान कोई काले और मैले थोड़ी हो गए, लोग यही समझते हैं। बोले अगर हम अभिषेक ना करेंगे तो धूल जम जाएगी, और महाराज उस मंदिर में गए थे तो भगवान पर तो इतनी इतनी धूल जम गई थी। अरे भगवान पर इतनी धूल जम जाए तो भगवान पर कोई धूल नहीं जम रही है, वो तो शुद्ध हो गए, सिद्ध हो गए। ये तो जिन बिंब हैं जिनकी भक्ति और नवन से हमारे कर्मों की धूल झड़ती है। बस उस वक्त हम ये और परिकल्पना करें कि ऐसा निर्मल शुद्ध शीतल भावों से मेरा नवन हो। जो बिनु ज्ञान क्रिया अवगाहें, जो बिनु क्रिया मोक्ष पद चाहें, बिना क्रिया के बिना चारित्र के मोक्ष पद मिलेगा? हम्म, आत्म आत्म गागा करके, हलवा पूरी खा खा करके मोक्ष नहीं हो सकता है। और मोक्ष यदि हो जाता है तो मोक्ष नहीं कहलाता है। आत्मा को गाना नहीं है, आत्मा को ध्याना भी है। जब हमने तत्व का निर्णय कर लिया है, तत्व ज्ञान हो गया है, तो क्रिया में भी आएगा, चारित्र में आएगा, और चारित्र के बल पर सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्राणी मोक्ष मार्गा एक दिन आत्मा भगवान बन जाएगा। जय बोलिए 24 तीर्थंकर भगवान की।